वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com, बेल आइकन दबा कर पाएं लेटेस्ट नोडिफिकेशन्स स्वागत आपका जनसत्ता पर, मैं हूँ आपके साथ अंचिका साड़ा बोलिवोड की बेबो आज अपना 38 जिनम दिन मना रही है जी हाँ, हम बात कर रहे हैं करीना की ही करीना कपूर एक ऐसे शक्षियत है, जिनके खांदान में हर कोई सेलिब्रिटी है चाहें बेटा तैमूर हो या फिर पती सैफली खान करीना और सैफली खान की उम्र में करीब 10 साल का अंतर है लेकिन दोनों की जोडी में प्यार की कोई कमी नहीं है सैफ करीना को लेकर बेहद पजेसिव भी रहते हैं इसी के चलते एक बार उन्होंने अरजुन कपूर को फटकार तक लगा दी थी क्या था ये किस्सा? आईए जानते हैं अरजुन कपूर ने करीना कपूर के साथ फिल्म की एंड का में काम किया था साल 2016 में आई ये फिल्म दर्शकों को खूब पसंद आई थी इस फिल्म में इन दोनों स्टार्स की केमेस्टری कमाल की थी फिल्म में अरजुन और करेना ने कई सारे इंटिमेट सिन भी दिये थी लेकिन कहा जाता है कि इन दोनों स्टार्स की ये केमेस्ट्री ऐसे ही नहीं बनी थी इसके लिए भी करेना और अरजुन ने काफी वक्त एक साथ स्पेंड किया था तब जाकर दोनों पर इस केमेस्ट्री का रंग चड़ा था लेकिन इस बीच सैफली खान के रियक्शन में परिवर्तन आने लगा था स्पोट बोई की एक रिपोर्ट के मुताबिक इस फिल्म में करेना और अरजुन के बीच का फाइटिंग सीन जब रैप अप हुआ तो उसकी अगली रात को को स्टार अरजुन ने करेना को फोन किया लेकिन सैफली खान ने करेना के फोन को देख लिया जिसमें अरजुन का फोन आ रहा था फिर क्या था सैफली इस बात से बेहत खफा हो गए ये पहली बार नहीं था जब रात में अर्जुन बेवो को कॉल कर रहे थे अर्जुन कपूर ने इस बीच कई बार करेना को रात में कॉल किया था ऐसे में एक दिन सैफ को गुसा आ ही गया एक इंटर्व्यू में सैफ निखान ने खुद बताया था सैफ ने कहा कि उन्होंने अर्जुन को समझाया कि करीना उनसे बहुत सीनियर है और अर्जुन को उनकी सिन्योर्टी की रिस्पेक्ट करनी चाहिए बता दे कि इन दिनों अर्जुन कपूर मलाइका अरोडा के साथ अपने रिष्टे को लेकर चर्चा में है मलाइका के अर्बाज खान के साथ डिवोस के बाद ही ऐसे खबरे आने लगी थी कि मलाइका और अर्जुन एक दूसरे को डेट कर रही है और अब दोनोंने इसके पुष्टी भी कर दी है वर्क फ्रंट के बाद करें तो करीना इंग्लिश मीडियम और गुड न्यूस जैसी फिल्मों में नजर आने वाली है तो ये था करीना कपूर के बर्दे पर उनके और सैफ के जीवन से जुड़ा एक किस्सा आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हाँ कमेंट बॉक्स में करीना को हैपी बर्दे विश्च करना बिलकुल ना भूले और इसी तरह के दूसरे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर ले चनसत्ता को